So what is up guys, you are watching tech Guru Khushal और मेरा नाम है खुशाल नागपाल। गाइस बड़े टाइम बाद आ रहे एक unboxing आ चुकी है एक ब्रांड न्यू ओप्पो के budget phone की, जो आप इस समय देख रहे हो वो है oppo A15। आपको उल्टा दिख रहा होगा पर ये है oppo A15, जिसका मेरे पास वेरिएंट आ चुका है तीन ब-, तीन और बत्तीस जी बी का। और इसके साथ बाकी स्पेसिफिकेशन आपको unboxing वगैरह में देखने को मिल जाएगी, जो मैं आगे बताने वाला हूँ। और गाइज वीडियो को लाइक कर देना अगर हमारी unboxing पसंद आती है। आज हमने थोड़े नए वे में unboxing करने की कोशिश करी है, इसलिए let get started.
So guys ये हमारे पास आ चुका है ओप्पो का A15 smartphone brand new. और इसमें आपको मैं पहले दिखा दूँ, मेरे पास तीन जी बी और बत्तीस जी बी वाला वेरिएंट है जो मिस्ट्री ब्लू कलर का है। और इसके specification A L triple camera, six point five two inches की और फिंगरप्रिंट सेंसर और five thousand two hundred thirty M H की बैटरी देखने को मिल जाती है। और इसके ये सारे वो लिखे हुए हैं, इसकी जो प्राइस वगैरह एवरीथिंग ये सब लिखा हुआ है इसके अंदर। और अब इसको हम अनबॉक्स करते हैं फटाफट। गाइस जब तक मैं unboxing स्टार्ट करता हूँ तो आप वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट कर दो। और जैसे कि आप देख सकते हो कि ये ऐसा कुछ सफ़ेद सफ़ेद हमें बॉक्स देखने को मिल रहा है, तो फटाफट खोल लिया जाए बॉक्स को। और इस बॉक्स को खोलते ही आपको एक फर्स्ट एक सेक्शन देखने को मिलेगा, जिसके अंदर हम सबको पता है क्या क्या चीज़ें होने वाली है। हाँ, इसके अंदर है एक ट्रांसपेरेंट केस जो अभी मैं आपको खोल के दिखा रहा हूँ। ट्रांसपेरेंट केस के साथ साथ इसके अंदर है एक सिम इजेक्टर टूल और कुछ ज्ञान की भरी हुई बातें। जैसे कि सबसे पहले बात करते हैं सिम इजेक्टर टूल और कुछ पुस्तकें जो हमें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमको पता है। और एक अच्छा सा टैक्सी वाला हमें केस देखने को मिल जाता है। और गाइस इसके अंदर पड़ा हुआ है फ़ोन, जो हालांकि मैंने पहले ही उसका ऊपर का स्टिकर उतार दिया था क्योंकि जहाँ से मैंने परचेज़ करा है वो मैंने वहीं से उतार लिया था और उसको वापस ऐसे करवाया है। इसमें पीछे तीन कैमरा आपको देखने को मिल जाते हैं और आगे एक फ्रंट कैमरा है। गाइस ये फ़ोन का जो कलर है ना वो बहुत ज़्यादा प्यारा है और एक ग्लासी लुक देता है। गाइस अब इसको रखते हैं और इसके अंदर देखते हैं और क्या-क्या मिलेगा। एक इसके अंदर है micro U X U S B cable जो मैं इसके अंदर लगी, पर अगर इसके अंदर टाइप सी पोर्ट होता तो वो ज़्यादा बेटर रहता मेरे हिसाब से, पर कोई बात नहीं। इसके अंदर एक आपको नॉर्मल जो टेन वोट्स का जो चार्जर मिलता है वो आपको देखने को मिल रहा है इसके अंदर, जो काफ़ी अच्छी बात है।
अब फोर थाउज़ेंड एम एच की बैटरी के हिसाब से दस वोट काफ़ी है। गाइज़ यही थे कुछ बॉक्स कंपोनेंट्स। अब यही आपको बॉक्स के अंदर मिलेगा, इसलिए अब आगे आपकी इस टेस्टिंग एरिया की तरफ बढ़ते हैं और लाइक करना ना भूलना।
सो गाइस, आपने unboxing देख लिया, ये है मेरे हाथ में oppo A15, एक बहुत बड़ी 6.5 इंचज़ की स्क्रीन के साथ वाटर ड्रॉप आती है। अब जब तक कि हम आते हैं इसको तब तक हम खोल लेते हैं। ये बूट हो रहा है गाइस, खुल रहा है, मेरा सेटअप दिख जाएगा इसलिए मैं पूरा दिखाना नहीं चाहता। और गाइस इसके साथ एक आता है unboxing रह गई, पर ये unboxing करना तो करना ही है। ये सो गाइस ये कवर है, काफ़ी अच्छे टेक्सचर के साथ आता है। अगर मैं आपको सुनाऊँ माइक के पास लेके, गाइस पहले तो हम सबसे पहले इसको कवर के अंदर लगाते हैं, देखते हैं अच्छी तरह से फिट आता है कि नहीं आता। मतलब फिट तो आएगा बॉस। गाइस फ़ोन भी बूट हो चुका है, हालांकि इस फ़ोन में अभी बैटरी नहीं है, पर इतना हमारा unboxing या हमारी वीडियो तक तो चली जाएगी। यार ये कवर नहीं लग रहा, लग गया। गाइस कवर के साथ इसकी जो खूबसूरती है वो और भी बहुत ज़्यादा लग रही है। कवर बिल्कुल मतलब एजिस टू एजिस लगा है कि गिरने पे भी आपके एजिस बच जाएंगे। और अब हम इसकी सिम देखते हैं कि सिम कितनी है। हालांकि उससे पहले मैं आपको इसे थोड़े ओवरव्यूज़ के बारे में बता देता हूँ। इसके अंदर आपको तीन कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जो है थर्टीन मेगापिक्सल का मेन कैमरा और दो दो मेगापिक्सल के बाकी दो कैमरा माइक्रो डेप्थ, और इधर है एक है फिंगरप्रिंट स्कैनर और एक फ्लैश लाइट जो क्वाड कैमरा सेटअप के अंदर ही आपको देखने को मिल जाएगी की तरह मतलब। और गाइस सबसे अच्छी बात मेरे को लगती है यार, ये जो ये जो देखते हैं ना, ये जो प्रोटेक्टर देते हैं साथ में, ये मेरे को बहुत बढ़िया लगता है। माइक्रो यूएसबी है इसके अंदर चार्जिंग पोर्ट, तो ये मेरे को थोड़ा सा मतलब गलत लगा कि भाई आजकल के फ़ोनों में भी अगर तुम माइक्रो यूएसबी पोर्ट देते हो तो ये बात गलत है। पर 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 हमारा सबका प्यारा हेडफोन जैक और हेडफोन जैक है, उसके साथ हम आपको सेकेंडरी माइक्रोफोन और, और एक स्पीकर गिल भी देखने को मिल जाएगी। और साइड में वॉल्यूम अप एंड डाउन और एक पावर की देखने को मिलेगी। और साइड में आपको सिम इजेक्टर टूल है जो अभी देख के बताएंगे। गाइस बिना टाइम वेस्ट करते बताते हैं आपको इसके और अमेजिंग फीचर्स। और इसके अंदर आपको स्टूडियो स्पीकर्स का सपोर्ट देखने को मिलता है, एक ऊपर और एक नीचे। गाइस अभी आगे आपको हम बताते हैं इसके अंदर कैसे कैसे फीचर्स आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। सो गाइस मैंने इसकी स्ट्रीम ट्रे निकाल चुके हैं, आप देख सकते हो ये dedicated micro S D card के इसमें दो सिम और एक माइक्रो एक्स डी कार्ड लग सकता है, जैसे कि आप देख रहे हो। मैं इसको वापस डाल देता हूँ और आगे इस फ़ोन के बारे में हम बताते हैं। अब मैंने डाल लिया है और मैं इसके अंदर कवर वापस से एक बार लगा रहा हूँ, क्योंकि इसका कवर लगाना मेरे को बहुत ज़्यादा मुश्किल काम लगा इस फ़ोन के अंदर, जो लग रहा है इस समय। <laughs> सो गाइज़ अब हम इसकी कैमरा टेस्टिंग की तरफ आ चुके हैं। जैसे कि आप देख रहे हो इसके अंदर पीछे तीन कैमरा और इसका कैमरा भी खुला हुआ है। पहले मैं आपको फ्रंट कैमरा की थोड़ी सी टेस्टिंग करके दिखाऊंगा। गाइज़ आप दस हज़ार के अंदर आप इतने ही मतलब एक्सपेक्ट कर सकते हो जहाँ तक मेरे को लगता है। गाइज़ इसकी पिक्चर की जो ऑप्टिमाइजेशन है वो मेरे को काफ़ी सही लगी और इसके अंदर वीडियो मोड्स के अंदर भी काफ़ी सारे आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे और पोर्ट्रेट भी है इसके अंदर, फ्रंट में भी बैक में भी। मैं सोच रहा हूँ एक पोर्ट्रेट में भी लेके देख लूँ। गाइस मैं पोर्ट्रेट में ले रहा हूँ। गाइस बहुत बढ़िया फ़ोटो आ रही है। और इसके अंदर आपको पैनोरामा और एक ये स्टिकर्स देखने को मिल रहे हैं, मतलब यूज स्टिकर। इसका मैं आपको आगे दिखाता हूँ, अभी तो फ़िलहाल कोई स्टिकर है नहीं। ये बहुत बेकार लग रहा है पर मेरे को शूटिंग के लिए करना पड़ेगा, मैं क्या कहूँ। मतलब गाइज अब मैं आपको जो आगे आगे फ़ोटोज़ दिखाऊंगा, मतलब आप इसके अंदर ऐसे ऐसे कर सकते हो। और इसके सॉफ्टवेयर अपडेट के बारे में बता दूँ तो इसके अंदर आपको तीन जी बी रैम और बत्तीस जी बी स्टोरेज देखने को मिलती है, जो काफ़ी अच्छी है। और इसकी जो ब्राइटनेस है वो बहुत बढ़िया लगी मेरे को, मतलब जो स्क्रीन की जो रेशियो है बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रही है। और ये एंड्रॉयड टेन के बेस पे है और इसके अंदर एंड्रॉयड क्यू और एंड्रॉयड टेन के ऊपर बेस्ड है। और इसके अंदर एक अच्छी खासी एक दिन, एक डेढ़ दिन चलने वाली बैटरी चार हज़ार तीन सौ बीस एम एच की बैटरी आपको देखने को मिल जाती है। और इसके अंदर फिंगरप्रिंट सेंसर होने के साथ, फेस अनलॉक होने के साथ काफ़ी सारे और भी अच्छे अच्छे फीचर है जो आपको ओप्पो के फ़ोनों में देखने को मिल जाते हैं। गाइज यही था इसके थोड़े, क्योंकि ये एक बजट फ़ोन है, इसके बारे में हम ज़्यादा स्पेसिफिकेशन नहीं दे सकते, पर कैमरा की सैम्पलिंग वगैरह सब मैं आपको दे चुका हूँ। और इसकी एक मैं एंड में जो मैं वीडियो बनाता हूँ अपनी, मतलब होप्स वगैरह कोई वीडियो पसंद है जो भी है, वो मैं इससे शूट करके आपको बताना इसकी कैसी है, क्योंकि एम थर्टी वन का जो मैंने कहा था उस पर बहुत अच्छा रिस्पॉन्स आया था। इसलिए अब यहाँ पे वीडियो को ख़त्म करते हैं और वीडियो को पसंद आए तो लाइक जरूर कर देना गाइस।
टेस्ट और रह गया था वो है साउंड टेस्ट, जो करेंगे अपने चैनल का। ओ, ओ एक गलती तो रहेगी, सब्सक्राइब बटन को दबोचना जरूरी है, हमने भी दबोच लिया है, लाल को ग्रे बना दिया और बेल आइकन पे जाके हमने ऑल कर दिया। आप भी कर दो और इसका साउंड टेस्ट करते हैं। ये मैंने
So what is up guys, you are watching Tech Khushal और मेरा नाम है Khushal Nagpal.
full कर दिया है और लाइक भी कर दो video.
Guys first of all happy new year, आप सबको नए साल की बहुत बहुत शुभकामनाएं। और गाइस ये है हमारी 2021 की फर्स्ट वीडियो जो आप देख रहे हो इसकी न्यू ईयर।
गाइस साउंड बहुत अच्छी है इसकी, मतलब जिस प्राइस के हिसाब से ये आ रहा है ना उसके हिसाब से बहुत बढ़िया साउंड आपको देखने को मिलती है। गाइस इसके लिए लाइक तो जरूर बनती है, पर आगे की टेस्ट आगे मिलेगी।
होप सो गाइस आपको वीडियो पसंद आती है, वीडियो पसंद आती है लाइक कर दो और भाई सब्सक्राइब भी कर दो। सब्सक्राइबर रोक दिया, व्यूज़ दे जा रहे हो, सब्सक्राइबर बढ़ाओ, दोस्तों में शेयर करो। और ओप्पो ए फिफ्टी वन की unboxing और रिव्यू यहीं पे ख़त्म होता है। मिलता हूँ मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।